आप देख रहे हैं News 24, मैं हूं मानक गुप्ता। कल रात से जब से अतीक और अशरफ की हत्या हुई है तब से लगातार उत्तर प्रदेश के का सियासी माहौल गर्म हो रहा है और पुलिस अब ये जो तीनों हत्यारे हैं, तीनों आरोपी, इनकी कुंडली खंगालने में जुड़ी है, जुटी है। अभी तक जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक एक आरोपी जिसका नाम सनी है, उसका पूरा नाम मोहित सिंह है। जो अभी तक हमें जानकारी मिली है वो आपको भी दे दें। तीन में से एक आरोपी सनी, उसका पूरा नाम है मोहित सिंह। इस पर करीब चौदह केस पहले से दर्ज हैं। यूपी के हमीरपुर का रहने वाला है ये। एक एक करके जो हमारे पास जानकारी आ रही है इन तीनों आरोपियों के बारे में वो हम आपको दे रहे हैं। अब से पहले अतीक, अशरफ और बाकी उसके पूरे गैंग, पूरे परिवार वालों का कच्चा चिट्ठा आप लगातार News 24 पर हफ्तों से, महीनों से देख ही रहे हैं, बल्कि सालों से। अब इन तीनों की कुंडली भी देख लीजिए, जिन तीनों ने अतीक और अशरफ को पुलिस के सामने, पुलिस की कस्टडी में मौत के घाट उतार दिया, ताबड़तोड़ गोलियां चलाकर। सात गोलियां अतीक को लगी हैं और नौ अशरफ को, अभी तक यह जानकारी मिली है। और अब ये जो तीन हैं हत्यारे, इन तीनों के बारे में साफ-साफ जानकारी मिल चुकी है कि तीनों प्रोफेशनल क्रिमिनल्स हैं, पेशेवर अपराधी। और जय श्री राम का नारा लगाकर इन्होंने अतीक और अशरफ की हत्या की थी। जाहिर है सियासी पारा गर्म है, हर तरफ से विपक्षी दल, विरोधी अब इस्तीफे की मांग कर रहे हैं योगी आदित्यनाथ के। बल्कि एआईएमआईएम तो यहां तक कह रही है कि राष्ट्रपति शासन लगा देना चाहिए। Alok Vats मेरे साथ हैं, बीजेपी से ताल्लुक रखते हैं। ये खुद बड़े नाराज हैं, आप खुद बड़े नाराज लग रहे हैं मुझे, इसीलिए आलोक जी हां, मैं ये नहीं समझ पा रहा हूं कि
नहीं, स्वाभाविक है नाराजगी होना, चूंकि जितना हमने किया, इतना अच्छा माहौल पैदा किया, यूपी को अग्रसर कर दिया एक अच्छी दिशा में जाने की ओर, और एक ये पुलिस की चूक के कारण हमें इस तरीके का माहौल झेलना पड़ रहा है, जवाब देना भारी पड़ रहा है। तो ऐसे में नाराज होना या थोड़ा अंदर से असंतुलित होना स्वाभाविक है। और यही दशा शायद हमारे चीफ मिनिस्टर की भी होगी कि उन्होंने इतने अभूतपूर्व कार्य किए, यूपी को कहां से कहां ले गए, अपराध मुक्त कर दिया, लेकिन इस तरीके का घटनाक्रम।
इनके हौसले इतने बुलंद कैसे हो गए?
देखिए,
क्या सिर्फ इसलिए क्योंकि बताते हैं इनमें से एक या दो का संबंध बजरंग दल से है और फिर जय श्री राम का नारा लगा रहे हैं?
देखिए, इस, इस पर कुछ भी टिप्पणी करना जब तक पूरी तहकीकात नहीं हो जाए तब तक बेमानी होगा। मैं कुछ बोल दूं कि जी
नरमी तो नहीं बरती जाएगी इन पर?
कोई सवाल ही नहीं पैदा होता है। योगी राज में किसी भी ऐसे अपराधी के ऊपर नरमी नहीं बरती जाएगी और दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया है।
भाई आरोप तो यही लगता है कि मजहब देखकर कार्रवाई करवाती है योगी सरकार, बुलडोजर भी मजहब देखकर करवाती है, इनकाउंटर भी मजहब देखकर करवाती है।
नहीं नहीं नहीं, अगर आप अगर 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 आप मजहब की बात करते हैं तो मुझे नाम नहीं याद आ रहा है, लेकिन शायद राणा था उसका टाइटल। बिजनौर में अभी पंद्रह बीस दिन पहले एक ढाई लाख का इनामी मारा गया। He was a Hindu. मुझे नाम थोड़ा सा जहन में नहीं आ रहा है।
हाँ,
तो वो तो हिंदू था, तो वहाँ मजहब की बात कहाँ आई? देखिए, जैसे लोग बोलते हैं जात न पूछो साधु की, वैसे ही जात न पूछो क्रिमिनल की। क्रिमिनल की कोई जात और धर्म नहीं होती, उसका काम होता है क्राइम।
अब मनोज सिंह काका बैठे हैं, कह रहे हैं इस्तीफा दीजिए योगी जी।
स्वाभाविक है, ऐसे मौकों पर लोगों को इन सब चीज़ों कहने का मौका मिल जाता है, लेकिन जनता तय करेगी ना कि किसको हमको रखना है राज में, किसको नहीं रखना है।
हाँ मनो,
इसलिए आपके इस्तीफे की मांग से अगर मान लीजिए वो रिजाइन भी कर दें या दोबारा चुनाव हो, तो मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं कि फिर योगी जी ही वापस आएंगे, क्योंकि जनता में ये विश्वास है।
ऐसा क्यों? आप तो कह रहे थे किए कराए पर पानी फेर दिया इस घटना ने।
ये हुआ, एक अभी के लिए ये हुआ है कि हमारे अच्छाइयों को इसने थोड़ा दबा दिया है। और स्वाभाविक है कि अगर मान लीजिए ये पुलिस एनकाउंटर, मैं तो आपको एक चीज़ और बताया कि मान लीजिए ऐसे हमलावर मोस्टली ऐसा काम नशे में करते हैं, क्योंकि नशे से उनकी थोड़ी सी वो बढ़ जाती है। अगर मान लीजिए अंधाधुंध फायरिंग कर देता तो आपके कितने साथी शहीद हो जाते। इसका भी आपको थोड़ा सा संज्ञान हो रहा है। पुलिसकर्मी भी कितने मर गए।
हमें क्या है, तो आपको करना चाहिए, आपकी सरकार है भाई।
वही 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 डर मुझे है कि ये तो टारगेटेड, ये तो ऐसे आए थे कि टारगेट पर मारेंगे और टारगेट से ही निकल जाएंगे। उतने नजदीक में और लोग खड़े थे, किसी को कुछ नहीं हुआ। और जिसको कहते हैं इंग्लिश में पॉइंट ब्लैंक रेंज से मारा और उल्टा, पहले ही गोली से ढेर कर दिया उसने अतीक को, because that was shot in his temple.
Umesh Pal का मर्डर हो या फिर ये अतीक और अशरफ का, इससे तो ऐसा लगता है कि किसी को डर ही नहीं है। पहले आप कहते थे तख्तियां लगाकर गले में अपराधी खुद थाने चले जाते हैं, जेल से बाहर नहीं निकलना चाहते क्योंकि उनको लगता है इनकाउंटर हो जाएगा।
बिल्कुल ऐसा ऐसा माहौल था,
लेकिन इन दो घटनाओं से तो सब गलत हो, हो रहा है सारा।
ऐसा माहौल था। हाँ, इन दो घटना इन दो घटनाओं से हमारा ग्राफ नीचे आया है, इसको मानने में कोई ये नहीं है।
अब क्यों नहीं है?
और ये पुलिस की चूक है, एजेंसी इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज की चूक है, एलओआई की चूक है, जितने भी लोग इन्वॉल्व हैं प्रशासन में दुरुस्त करने में उनकी चूक है, भयंकर चूक है। इसमें कोई कोई सवाल ही नहीं है।
मतलब इस्तीफे का तो सवाल नहीं है ना।
अगर ऐसी बातों पर लोग इस्तीफा देते रहे तो हर चीज़ पे इस्तीफा होता रहेगा।
ओके, नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.